आईए शुरू करते हैं अंतर मन की सच्ची कहानिया आपने अभी तक हमारे चैनल को इतना प्यार दिया उसी के लिए आपका शुक्री दा करते हैं हम और हमारे चैनल के बेल बटन को जरूर दबाए जिसे चाहिए आने वाली अंतर मन की सच्ची कहानिया आपको जल्द से जल् कर दो कुले हमारे चैनल को लाइट शेयर सब्सक्राइब जरू करें जाए हिन जाए भारत अंतरमुन की सची कहानिया देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरू करें धन्यवाद पर्देश चला गया एक गूंगी लड़की से शादी कर ली रिश्टर की हकीकत जानी है तो आज की ये कहानी जरूर सुनियेगा गुजारिश करती हूँ पहले हमारे चैनल से इदर वाइस को सबस्क्राइब कर दें और मजीद अच्छी और सची कहानिया सुनने के लिए बेल को जरूर प्रेस करें ये कहानी मेरे एक नहायत अच्छे दोस्की है जो मेरा परोसी मेरा हमसाया भी था हम दोनों के घरानों में भी अच्छे तालुका थे और दोनों भरानों में सिवाई दिवार के कोई फर्क नहीं था इस तरह ये खानदान रहते थे जैसे कई बर्सों से युसरे को जानते हूं और सगे रिष्टे हों होने रिष्टे भी इतने गरीब नहोंगी जितना وہ دوست اور اس کا خاندان ہمارے خاندان کے قریب تھا میرا دوست کا نام عبد الرحمن تھا وہ آٹھ بہن بھائی تھے جن میں پانچ بہنیں اور عبد الرحمن سمیت تین بھائی تھے عبد الرحمن سب سے بڑا بھائی تھا اس لئے اس پر گھرانے کی ذمہ داری بھی بہت زیادہ تھی بہنیں بڑی ہو گئی تھی اور ان کی شادی کرنے کا وقت آ گیا تھا مگر گھر کے مالی حالات اتنے اچھے نہیں تھے कि किसी भी बेहन की अच्छी जगा शादी की जा सके जो भी रिश्टे आते वो घर के हालाद देकर वाबस से ले जाते अब्दुर्रह्मान घर की हालत पर बहुत ज्यादा कुरता था परेशान रहता था फिर किसी ने उसे बेरुने मुल्क जाकर अपनी खिसमत आजमाने का मशवरा दिया ताहम उसके लिए कुछ तो पैसे दरकार थे जो अब्दुर्रह्मान के पास बिलकुल नहीं थे और घर में किसी के पास अतने पैसे नहीं थे कि उसको दे सके बेवा माँ थी और वही वाहिद कफिल था अपने घर का बाब तो था ही नहीं अब्दुर्हमान के कुछ रिशिदार बेरुने मुल्क काम करते थे और वो भी कोई इतनी बड़ी अजरत पे काम नहीं करते थे लेकिन यही बहुत बड़ी बात थी कि परदेश में बैठकर कबा रहे थे और उनके घर वाले जो अब्दुर्हमान के महले में ही रहते थे वो अच्छी जिन्दगी गुजार रहे थे उसने अपने एक रिशिदार से वीज़े के लिए बात की और वादा किया कि आहिस्ता आहिस्ता वो रकम उतार देगा मगर उस इशिदार ने अब्दुर्हमान की मजबूरी से फाइदा उठाने का फैसला कर लिया उसने उसे यकीन दिहानी कराई कि मैं वीज़ा तो भीज दूँगा और पैसे भी नहीं लूँगा लेकिन मेरी एक शर्ट है अब दुर्हमान ये सुनकर बहुत खुश हुआ कि बगएर पैसों की काम हो जाएगा और मुझे पैसे भी नहीं देने पड़ेंगे लेकिन शर्ट क्या है ये वो नहीं जानता था वो उस वक इतना मजबूर था कि अगर कोई उससे उसकी जान भी मांगता उस वीजे के बदले में तो शायद वो जान देने से भी नहीं चुक जा उसको अपने घरवालों से इतनी मुहंबत थी उसके तहन में अपनी बेहनों की शादिया चल रही थी कि कितने अच्छे घराने में शादिया होगी अगर मैं पर्देश चला जाता हूँ खूब कमाऊंगा खूब पैसे कमाकर घरवालों को भेजूंगा जो हम फाके से जिन्दगी गुजारते हैं मेरी बुरी मा किस तरह हम सब के लिए खाना पकाती है लोगों के घर जाकर बर्दंद होती है तो मेरी बुरी मा अब काम करना छोड़ देगी यही सोचकर उसने अपने उस रिश्दार से कहा कि मुझे आपकी हर शर्ट मनजूर है शर्ट सुनकर अब्दुरहमान के पैरोतले से जमीन निकल गे क्योंके शर्ट ही ऐसी थी कि जिसको वो बहुत मुश्किल से पूरा कर सकता था उस रिश्दार ने कहा कि आपको मेरी एक गुंगी बेहन जो पिदाईशी गुंगी है बोल नहीं सकती है उससे शादी करनी है उसके ही एवज मैं बगर पैसो के आपको यहां बुलवाओंगा अपने पास और वीजा भी बेज़ूंगा रहने का खाने पीने का बंदबस भी मैं करूंगा लेकिन मेरी उस पिदाईशी कुंगी बेहन से आपको शादी करना होगी उसके लिए शादी करना तो कोई मसला नहीं था लेकिन वो एक लड़की से महबबत करता था और बच्पन से वो दोनों एक दूसरे के अतने करीब थे कि एक दूसरे के बगर रहने का सोच भी नहीं सकते थे वो लड़की थी मेरी अपनी बेहन और हमारे घर में भी कोई इतराज नहीं था उनकी महबत पर हम सब के जहन बने हुए थे कि जब अब्दर्रह्मान अच्छी जॉब करने लगेगा और मेरी बेहन तालीम हासिल कर लेगी तो फिर इन दोनों की शादी कर दी जाएगी मंगनी बहुत पहले हो चुकी थी अब जब ये मसला अब्दरह्मान के सामने पेश किया गया तो वो दो कश्टी में सवार हो गया एक तरफ घरवालों की महबत एक तरफ बहनों की शादियां छोटे भाईयों की तालीम खुद उसकी अपनी जॉब और एक तरफ उसकी महबत और मेरी दोस्टी दोस्टी तो शायद खतम नहीं होती क्योंके मैं अपने दोस्टे बहुत महबत करता हूँ लेकिन मेरे दोस्ट को ये फिकर के वो लड़की जो उसके लिए अपने दिल में सपने सजाय हुए है नजाने कितने हसीन खौब देखे हैं उसके साथ कबसे इंतिजार कर रही है उसकी दुलहन बनने के लिए उसका सपना तूट जाएगा उसके खौब चिकनाचूर हो जाएंगे उसने उस लड़की के भाई से कहा कि मुझे थोड़ा वक चाहिए उसका भाई कहने लगा वक्त तुम जितना चाहे लेलो लेकिन हां मैं ही गर्दन हिलाना दूँके अगर तुम मेरी बेहन से शादी करोगे तभी मैं पैसे भी दूँगा और वीजा भी दूँगा यहां पर मजबूरी लेकर जब वो आया मेरी बेहन के पास तो तफसील उसने मेरी बेहन को बता दी मेरी साविर शाकिर बेहन एक आसू उसकी आखों से नहीं निकला उसने कहा कि जैसा मेरा महबूब चाहता है वो वैसा कर सकता है इस तरहा मेरी बेहन ने अपनी महबबत की खुरबानी दे दी और अब्द्रह्मान को शादी करने की अजाज़त दे दी किस दिल से थी ये तो मैं ही जानता हूँ और मेरा दोस्ष जानता है और खुद उसने किस दिल से उस शादी के लिए रदामंदी जाहर की ये तो वो ही समझ सकता है कितना तूटा होगा वो और कितना बिक्री होगी मेरी बेहन अब्दरह्मान के लिए बहुत ही मुश्किल फैस्ता था उसके दिल और दिमाग में एक जंग शुरू हो गई थी एक तरफ दिल था जो मेरी बेहन की महबत में डूबा हुआ था उसकी यादों में खोया हुआ था कितने खौब उसने सजाए हुए थी और एक तरफ वो लड़की जिसको वो जानता भी नहीं था और जो बोल भी नहीं सकती थी उससे शादी करनी थी तो मجबूरी के लिए करनी थी क्योंके घरवालों की महबत थी किसको वो जुनता आखरकार उसने दिमाग की सुन ली और अपनी महबत खुर्बान कर दी मेरी बहन तो पहले ही अपनी महबत की खुर्बानी दे चुकी थी और फिर वो अपने घरवालों को सैट करने के लिए गर को सवारने के लिए बेहनों की अच्छी जगा शादी करने के लिए भाईों के बहतर फ्यूचर के लिए ना चाहते हुए भी राजी हो गया निकाह हो चुका था उन दोनों का हजब वादा उसका वीजा आ गया और वो बेरूने मुल्क चला गया अलेक्ट्रिशन था मेरा दोस्त उसे बेरूने मुल्क में अलेक्ट्रिशन का काम मिल गया कुछ ही दिनों बात उसकी बीवी भी उसके पास आ गई अपनी तमनाओं और जज़वाद की खुरवानी दे कर दिन रात वो काम करता रहा घर पैसे भेशता रहा उसके घर के हाला तब्दील होने लगे बेहनों की शादिया तेह हो गई घरवालों ने इसरार किया कि बेहनों की शादी में शेरी को जाओ और मुल्क तो कमसकम आओं हमें अपना चेहरा दिखाओ तो उसने जवाब दिया कि मेरा आना जरूरी नहीं है आप सब को पैसों की जरूरत है वो ही मैं भेश दूँगा और बेहन की रुकसती इस वक्त ज्यादा जरूरी है अब्दुरहमान के घरवाली नहीं जानते थे कि वो चुके से शादी कर चुका है एक गुंगी लड़की से बेहनों की शादी तो अब्दुरहमान ने करवा दी अब मजीद पैसे जो हर महीने वो भेशता था उसकी बीवी ने वो पैसे रुकवा दिये इशारों से तो वो बाते करती थी उसने अपने भाई से शिकायत कर दी कि मेरा शोहर अपनी माँ को अप पैसे जो भेज रहा है वो पैसे ये ना भेजे ये मुझ पर अपने पैसे लगाए क्यों उन गरीब घरवालों का ये ख्याल करता है और जब उसके भाई ने यानि उसे रिश्टेदार ने अब्दुराह्मान से बात की कि भी अब तुम पैसे घर नहीं भेजोगे अपने तुम्हें ये पैसे मेरी बेहन पर लगाने हैं अपने आने वाले बच्चों पर लगाने हैं उनके लिए बचाओ तो अब्दुराह्मान ने कहा कि मैंने अपने घरवालों के लिए ही इतनी बड़ी खुर्बानी दी है आपकी बेहन से शादी की है वरना मैं तो किसी और से महबबत करता था ये तो अचानक उसके मूँ से बात निकल गई थी उसकी बीवी ने ये बात सुली और फिर वो तमाशा हुआ कि जिसको कोई सोच भी नहीं सकता था कि इतनी बड़ी बरबादी आ जाएगी अब्दुराह्मान उस रिशिदार के साथ काम करता था उस वक्त तो वहां से चला गया हो फिर उसने उसके खिलाफ एक साथिश रची एक दिन अब्दुराह्मान को एक बिल्डिंग में अलेक्ट्रीशन का जो काम करना था उसके लिए उसने एक मजदूर को किराय पर बुलवाया वो मजदूर उसी रिशिदार का यानि उसकी बीवी का भेजा हुआ एक बंदा था चोर था उस जगा पर उस बिल्डिंग में बहुत महंगे तारों के कौाइल रखे हुए थे वो चार कौाइल थे उस मजदूर ने वो तार चुरा लिए वहां से चला गया सुभा जब अबदूर रह्मान आया बिल्डिंग में काम करने के लिए तो वहां पर वो तार मुझूद थे ही नहीं जिन लोगों से उसने ठेका लिया था उन्होंने उसके खिलाफ मुकदमा जारी कर दिया कि इस आदमी ने अपने बंदे के जरिये मेहंगे वायर चौराने की कोशिश की है और चोर भाग चुका है इस तरहां अबदूर रह्मान को एक गलती की सजा ये मिल गई कि उसको कैद कर लिया गया दस से बारा साल तक वो जेल में कैद रहा और सिर्फ यही नहीं हुआ उसकी बीवी ने उसके खिलाफ जो साज़िश रची थी उसने फिर खुला का केस दायर कर दिया कि इस आदमी ने हमारे पैसे लूटे है मेरे भाई ने इसको यहां बलवाया था उसके पैसे खाएं हैं और इसको जुर्माने के तोर पर वो तमाम पैसे भड़ने है यहां पर दोहरी मुश्किल हो गई थी उसके साथ अब वो अपने घर में क्या पैसे भेजता वो तो जुर्माना भर रहा था और जुर्माना कोई हजारों रुपे नहीं थे बलके लापूर रुपे थे इस तरह जो मेहनत से उसने पैसे कमाए वो ही पैसे उसके बरबाद हो गए जिन घरवालों के लिए उसने पुर्बानी दी और घरवालों को किसी हद तक तो वो सैट कर चुका था और वो भी अपनी जिन्दगी में मस्त थे उनको नहीं मालूम था कि जिस बड़े भाई ने उनकी महबत में अपनी महबत को छोड़ा और एक साज़िशी चलाक तरार और गूंगी लड़की से शादी कर ली जिसकी वज़ा से वो फज़ गया वो तो अपनी जिन्दगी में मस्त थे अब उनका भाई उनको पैसे नहीं भी भेज़ता तो कोई फर्ट नहीं पड़ता था क्योंके उसके भाई बहुत अच्छी मौकरी कर रहे थे किसी को नहीं पता चल सका मेरा दोस्त किस अज़ियत में जिन्दगी गुजा रहा है कैद कर लिया गया है जिन्दगी उसकी जो बरबाद होई अपने घरवालों की महबत में क्या सिला उसको मिला हाँ सिला तो अल्लह की जानेब से उसको दिया जाएगा मगर जिन्दगी अब उसकी रो रो कर काटों पर गुसर रही है ये बाद मुझे इस तरह पता चली कि एक दिन उसने फौन किया था हमारे घर सारी हकीकत उसने फौन पर सुना दी अपनी दास्तान सुनाई अपने दोस्त पर मुझे फखर हुआ वही आसू भी निकल आए कि इतनी खामोशी से उसने कितनी बड़ी खुर्बानी दे दी मेरी बेहन को तो उसने राजी कर लिया था कि वो शादी करने जा रहा है हकीकत से आशना कर दिया था मेरी बेहन को पर अपने घरवालों को उसने एक बात भी नहीं बताई थी और बताने का फायदा भी क्या होता कि उनको एहसास होता उसकी माँ तो गुजर गई थी उसी अर्से में भाई एश कर रहे हैं आज अपके जिन्दगी में बहने अपने शोहरों के साथ खुशो कुरूम जिन्दगी गुजा रही है ये याद नहीं कि एक बड़े भाई ने उन सब के लिए अपना सब कुछ कुरूमान कर दिया अपने प्यारों के लिए अपना सब कुछ कुरूमान कर दिया बस इतना कहूंगा कि बेरुने मुल्क मुकीम अपने प्यारों की कुरूमानी को पहचाने उनकी कदर करें आज मैं इन्तिजार कर रहा हूँ कि कब मेरा दोस्त अपनी सजा काट कर वापिस हमारे पास आ जाएगा क्योंकि मेरी बेहन अभी उसका इन्तिजार कर रही है क्योंकि महब्बत तो इसी का नाम है